दोस्तों UPPSC MAINS 2023 GS Paper 1 आपके सामने है। डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, वहाँ से आप Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से इस pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं इस पेपर को। सबसे पहले आपको पता है कि 20 क्वेश्चंस होते हैं। सेक्शन ए में 10 क्वेश्चन होते हैं और सेक्शन बी में 10 क्वेश्चन होते हैं। सेक्शन ए वाले प्रश्न जो होते हैं उनकी वर्ड लिमिट 125 शब्द होती है और सेक्शन बी वाले जो प्रश्न होते हैं उनको आप 200 शब्दों में लिख सकते हैं। बात करते हैं सेक्शन ए के पहले क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है, वैदिक साहित्य का परिचय कीजिए। Give an account on the Vedic literature. अब आप देखिए कि वैदिक साहित्य में आप क्या करेंगे। तो इस तरह के प्रश्न में ये बहुत आसान प्रश्न माना जाएगा क्योंकि आपने बेसिक पढ़ा होगा तब भी इसके बारे में लिख सकते हैं। आप इसमें ऋग्वेद के बारे में लिखेंगे, अथर्ववेद के बारे में लिखेंगे, सामवेद के बारे में लिखेंगे, यजुर्वेद के बारे में लिखेंगे, उनसे जो उनके ब्राह्मण ग्रंथ आए, अरण्यक ग्रंथ आए, उसका एक क्लासिफिकेशन देते हुए बहुत अच्छे से फ्लो चार्ट बनाकर आप इस क्वेश्चन को भी लिख सकते हैं। उसमें आप एक टेबल भी बना सकते हैं और उस तरह से लिख सकते हैं। 8 नंबर का क्वेश्चन है, 150 शब्दों में, लगभग 125 शब्दों में आपको लिखना है। दूसरा क्वेश्चन है, आधुनिक शिक्षा में सर सैयद अहमद खान के योगदान पर एक टिप्पणी लिखिए। सर सैयद अहमद खान का जो योगदान था मॉडर्न एजुकेशन में, उसके ऊपर आपको इस पर टिप्पणी लिखनी है। तीसरा क्वेश्चन है, discuss the role of Sardar Patel in the unification of India after independence. बहुत ऑब्वियस क्वेश्चन, और अगर आपने कभी भी आंसर राइटिंग की होगी तो इस क्वेश्चन के बिना आपकी आंसर राइटिंग हुई नहीं होगी। चौथा question, what kind of hindrances do regionalism creates in the development of India. क्षेत्रवाद से भारत के विकास में किस प्रकार की बाधाएँ उत्पन्न होती हैं, ये आपको बताना था। तो रीजनलिज्म से क्या होता है, एक तरह से अ, सबसे पहला जो हिंड्रेंस आप देखने को मिलता है आपको, वो ये मिलता है कि इससे डिस्प्यूट अराइज होता है एक रीजन का दूसरे रीजन के प्रति। और ये जो डिस्प्यूट होता है, इस डिस्प्यूट से बहुत सारी अनस्टेबिलिटीज़ आएँगी, और जो भी अनस्टेबिलिटी आएगी वो इकोनॉमिक क्लैश भी आपको देखने को मिलेगा, कल्चरल क्लैश भी आपको देखने को मिलेगा, और इन दोनों की वजह से बहुत सारी दिक्कतें आगे भी होंगी। खैर, क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं। बेरोजगारी भारत में व्याप्त निर्धनता की एकमात्र कारक है। Unemployment is the only cause for the prevalent poverty in India. मतलब, अ, ये आप समझ गए होंगे क्वेश्चन को क्या लिखना है आपको। Question number 6, do you agree with the statement that crime against women in India is increasing. क्या आप इस बात से सहमत हैं कि महिलाओं के प्रति अपराध बढ़ रहे हैं? अब इसमें आप क्या करेंगे, देखिए ये जो क्वेश्चंस होते हैं इन्हीं क्वेश्चंस में आपको ज़रूरत पड़ती है डेटा की। अगर आपके पास डेटा है कि वुमेन की सेफ्टी को लेकर सरकार ने क्या किया है, ये भी आपको लिखना पड़ेगा इसमें। इसमें आपको कारण भी बताने पड़ेंगे, इसमें आपको ये भी डेटा अगर आपके पास है तो प्रूफ करना पड़ेगा कि किस आधार पर आप कह रहे हैं। तो बहुत सारे जैसे एनसीआरबी की डेटा आती है, उसमें बताया जाता है कि कितने परसेंट क्राइम में इंक्रीज हुआ है वुमेन के प्रति, किस राज्य में सबसे ज़्यादा है। ये सारा डाटा आप इसमें देंगे तब जाके ये आपका आंसर कंप्लीट होगा। Question number 7, oceans are the store house of resources, write a short note. आसान सा ऑब्वियस सा क्वेश्चन है। कृषि में मृदा प्रोफाइल एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। Soil profile plays an important role in the agriculture, do you agree? ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 9, दक्षिण एशिया में रोहिंग्या शरणार्थी पर प्रकाश डालिए। Throw light on Rohingya refugee in South Asia. और question number 10, write a short note on 9 number channel and its strategic importance. तो जो 9 नंबर चैनल है, 9 डिग्री चैनल है, उसके बारे में आपको बताना था। Describe the architectural features of the temples of Nagara style. तो नागर शैली के मंदिरों की वास्तुकला विशेषताओं का वर्णन करना है। क्वेश्चन नंबर 12 है ये। अब देखिए यहाँ पे आपका 200 वर्ड के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं 12 नंबर वाले। अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम के वैचारिक आयामों को रेखांकित कीजिए। Underline the ideological dimensions. अब इसमें आपको स्पेसिफिकली कहा है कि आइडियोलॉजिकल डायमेंशंस को ही दिखाना है, तो आप उसी के बारे में ज़्यादा चर्चा करेंगे। Evaluate the role of Bismarck in the unification of Italy, world history से ऑब्वियस क्वेश्चन। बिस्मार्क के बारे में आप पढ़ते हैं, जब भी आप पढ़ते हैं इटली के यूनिफिकेशन की, इस और, अ, इट, बिस्मार्क ने जो रोल किया था, जो रोल प्ले किया था इटली के यूनिफिकेशन में, वही रोल हम देखते हैं कि इंडिया में सरदार पटेल ने किया था। अ, उसके बाद बात करते हैं कोरोना काल के बारे में एक प्रश्न है, how did Indian culture affect the world during corona pandemic period. अब देखिए कोरोना महामारी काल में भारतीय संस्कृति ने विश्व को कैसे प्रभावित किया। अब इसमें बहुत कुछ लिखने को आपका है। जैसे आप ये भी देखिए कि बहुत सारे लीडर्स ऐसे हुए, अ, लीडर्स ने वर्ल्ड में पूरे नमस्ते करना शुरू किया था। तो वो इंडियन कल्चर जो है, इंडियन कल्चर ऑफ नमस्ते, वो आप देख रहे हैं कि इवॉल्व हुआ और ज़्यादा, और वो स्प्रेड हुआ पूरे वर्ल्ड में कि लोग हाथ मिलाना या लोग एक दूसरे को हग नहीं कर सकते थे, तो उसके लिए उन लोगों ने एक अल्टरनेटिव मीडियम अपनाया, और वो जो अल्टरनेटिव मीडियम आया वो इंडिया के कल्चर से रिफ्लेक्ट, इंडिया के कल्चर को उसने रिफ्लेक्ट किया। इस तरह से और भी चीज़ें आप, जैसे कि हाथ पैर धो के घर में जाना, ये सब करना, ये इंडियन कल्चर में कहीं ना कहीं शुरू से ही था। उसके बाद बात करें evaluate the role of women organisations in women empowerment, महिला संगठनों की भूमिका क्या है ये आपको बताना था। The process of urbanisation leads to development और devastation in the society, write your views. Question number 17, Bharat में आंतरिक मानव प्रवास, अच्छा क्वेश्चन है। Discuss the cause of cause and consequences of internal human migration in India. Internal migration जो इंडिया का हो, इंडिया में हो रहा है उसके बारे में बात की। इंटरनल माइग्रेशन मतलब एक ही देश में, अपने ही देश में राज्य से दूसरे राज्य में जाना, इस तरह के जो माइग्रेशन हो रहे हैं।
अब ये देखिए, ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, और अगर आपने इंडियन एक्सप्रेस पढ़ा होगा पिछले दो महीने का, अगस्त का, मुझे लगता है अगस्त में एक आर्टिकल आया था बहुत शानदार, अल नीनो का प्रभाव और उसके इकोनॉमिक इम्पैक्ट पर और उसके साथ ही साथ उसके पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या हो सकते हैं उस पर भी एक बहुत शानदार आर्टिकल आया था इंडियन एक्सप्रेस की एक्सप्लेन्ड सीरीज़ में। एक्सप्लेन्ड में नहीं था शायद, वो एडिटोरियल में था। वहाँ से अगर आपने वो पढ़ा होगा, भारत में एल नीनो और दक्षिण पश्चिम मानसून के बीच संबंधों की व्याख्या कीजिए और उसके कृषि पर प्रभाव बताइए। अगर उसको आपने पढ़ा होता तो थोड़ा सा एक नया डायमेंशन आप बस दे सकते थे। बाकी ये क्वेश्चन तो बेसिक क्वेश्चन है, जियोग्राफी में जो आप पढ़ते हैं उसके आधार पर भी इसको लिख सकते थे। नेक्स्ट है write a short note on temperate cyclone, how it impacts in India. पिछली बार ट्रॉपिकल साइक्लोन पूछा था, इस बार टेम्परेट पूछ दिया, घुमा फिरा के ये दोनों क्वेश्चन आते ही हैं। Question number twenty, discuss India's mineral development policy, Bharat की खनिज विकास नीति की व्याख्या कीजिए। तो ये कुल बीस प्रश्न थे जो आपके सामने बताए गए। इन क्वेश्चंस का जो pdf है वो Telegram channel पे अपलोड कर दिया गया है, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.